शायद एक अपने आप में ही भव्य मान्यता है। तो यहाँ पर इनका भी प्रसाद लेना होगा आपको, या फिर गाइस आप मंगल में आ रहे हैं या फिर शनिवार में आ रहे हैं थावर में आपको। और शनि देव का प्रसाद कोई बड़ा नहीं होता, वो तो छोटा सा प्रसाद होता है। आप खुद ही देख लेना, लास्ट में आपको सब मिलेगा क्या क्या होता है। बस कुछ नहीं होता और ना ही आपका पता है शनिदेव भगवान कितने अच्छे हैं, उसके कितने बिल्कुल फ्री में ही और बिल्कुल बेचारा को कुछ नहीं चाहिए उन्हें, बस एक क्या चाहिए, काला ही दान और काला ही भोग। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप शनिदेव का आप प्रसाद सारा समझिए, खुद ही हम आपको अच्छे से दिखाएंगे। तो अभी पहले नीचे यहाँ पे यात्रा कर लेते हैं। ये जो है यहाँ पे ये देख सकते हैं, ये जो आपने अभी मैंने अभी आपको दिखाई है ना कैमरे में, इसे देखना नहीं चाहिए क्योंकि ये भगवान शिव ने जो है गुस्से में ये नृत्य किया था, तो इसलिए निगाह नहीं डालनी चाहिए। और कहते हैं कि घर में भी नहीं रखनी चाहिए। ये जो मूर्ति थी जो कई हाथ और ये आप जानते ही हैं, मैं नहीं बोल रही। तो पहले मैं आपको यहाँ से दिखा देती हूँ। देखिए यहाँ पर नीचे भी आपको शनिदेव और राहु केतु की, यहाँ ये जो आप दो देख रहे हैं ना, ये राहु केतु हैं और ये शनिदेव भगवान हैं इनका, ये ये देख सकते हैं और उन्हीं के सब हैं ये। और साथ साथ में आ, मतलब ये जो है ना हनुमान जी, बजरंगबली जी, इनकी इनका भी आपको इनके आपको शुरू में ही दर्शन करने होते हैं। मंदिर के अंदर प्रवेश करते ही मुख्य गेट के बाद बगल में ही, क्योंकि शनिवार के दिन और मंगल के दिन शनि देव का भी और भगवान शनिदेव का भी वार रहता है और देखिए हनुमान जी का भी वार रहता है, तो इन दोनों को ही प्रसन्न करना होता है गाइस। तो यहाँ पे हैं ये शनिदेव की परिक्रमा, आप देखिए। अब अब लेके चलते हैं। ये भी ये भी नहीं है, ये भी एक बड़ी बड़ी अपने आप में एक भव्य मूर्ति बनाई गई है। और यहाँ पे है ना सांप और सब तरह के आकार में वो दिखाऊंगी आपको अभी मैं। जड़ी बूटियां हैं, चंदन की लकड़ी जो अपने आप में सांप बने हुए हैं। और यहाँ पे अलाउ नहीं है, अलाउ नहीं है, अलाउ नहीं है, ऐलान लगा रखा है यहाँ पे एक छोटे से लड़के ने। तो ये है देखिए श्री शनिदेव भगवान जी की, ये श्री शनिदेव भगवान भैया जी की, मुझे भैया बताया गया है शनिदेव, जो मैं अपने आप के लिए भाई मानती हूँ शनिदेव को और हनुमान जी को। तो हनुमान जी को और शनिदेव को बेटे के और भाई के रूप में आ, बिल्कुल बेफिक्र होके आप मान सकते हैं, पूजा कर सकते हैं, दाह दहा सकते हैं उन्हें। तो ये है यहाँ पे अब देखिए प्रसाद, क्या प्रसाद में प्रसन्न हो जाते हैं। और यहाँ पे पहले मैं आपको दिखा दूँ, ये रेल का पुल है जहाँ से मैं गाड़ी खड़ी है नीचे, मैं आपको नीचे से ऊपर को लेके आई हूँ और गंगा जी के ऊपर को जा रहा है ये पुल गाड़ी का। और इससे पल्ली तरफ ही उल्टे हाथ पे जा रहा था रेल का पुल, ठीक है। तो यहाँ पे अब आपको परिक्रमा कैसे करनी है, सीधी तरफ कोने पे खड़ा होना है, सीधी तरफ कोड़े कोने पे खड़ा होके यहाँ पे नौ श्री शनिदेव भाई की भगवान की जो है मूर्ति आपको मिलेंगी हर एक रूप में, नौ नौ रूप में मिलेंगी। तो ये नवग्रह यात्रा मानी जाती है। और भी अन्य इसके अंदर ही बस अपने आप में एक भव्य है। कोने पे सीधी तरफ खड़े होके आपको पांच चक्कर लगाने हैं या फिर पंडित के बताने के अनुसार आपको सात चक्कर लगाने हैं और आपको कोई पैसा नहीं यहाँ पे खर्च करना होता। जी हाँ, आपको या तो सिर्फ और सिर्फ सवा रुपया चढ़ाना है शनिदेव भगवान की। सारी मूर्ति है ना ये सब शनिदेव भगवान की ही, ये एक अपने आप में वो हैं। और जो इनकी माता की हैं और भी हैं, तो यहाँ पे नव नौ मूर्ति है, नवग्रह यात्रा और परिक्रमा ये मानी जाती है। इसे आप करे बिना बिल्कुल भी ना जाएं। अगर आप पे शनि दोष है या फिर मंगल दोष है तो आप यहाँ पे ज़रूर आएँ। और शिव जी महाराज भी आपको देखने को मिलेंगे। तो पहले परिक्रमा कर लेते हैं। आप भी इस तरह से सीधे कोने पे खड़े होके सात या फिर पाँच परिक्रमा लगाएं और फिर वहीं रुक जाएं। यहाँ पे देखिए आके अब हम रुक गए हैं। यहाँ पे तेल होता है, आप सभी जानते हैं भली बात ही, सरसों का शुद्ध तेल होता है। अब यहाँ से दिया लिया, दिया मिल जाता है दस से पाँच रुपए में। और या तो आप सवा रुपये चढ़ाएं, इनके इनकी पंजी कोई भारी नहीं चढ़ती, और या फिर पाँच रुपये चढ़ाएं या फिर सात या फिर नौ, इस तरह से, या फिर ग्यारह, अपनी इच्छा अनुसार श्रद्धा होती है ये तो। जस्ट पास में ही अब परिक्रमा कर ली है, तेल का दिया लगा दिया है। और जब तेल का दिया लगाया था ना, अभी पीछे हटा के आप देख सकते हैं, मैं बता नहीं पाई, सॉरी। पता है काले लाल तिल होते हैं, वो होते सॉरी चावल कलर में, चावल नहीं होते खाने वाले, उन्हें काले और लाल पीले तीन चार कलर में हरे कर लेते हैं चावल को, तो चार तो हो जाते हैं ये। और बस उसमें तिल होते हैं काले और उड़द के दाने हो जाते हैं, या फिर एक चीज़ होती है काले तिल या फिर उड़द के दाने, जो अपनी उड़द की दाल होती है। साबुत दाने होने चाहिए, दाल साफ सफ़ेद नहीं होनी चाहिए उड़द की बस। और चीनी के दाने होते हैं शायद उसमें, गुड़ चना होता है, बस यही एक भोग होता है उसका शनिदेव भाई भगवान का। तो चलिए अब यहाँ से हमने यात्रा कर ली है। अब थोड़ा सा मैं आपको यहाँ सामने और दिखा दूँ, ये देखिए यहाँ पहले नीचे से पहले आपको दिखा के मैं गई हूँ, फिर दोबारा से मैं आपको दिखा रही हूँ क्योंकि मुझे पहले साफ नहीं दिखा था। और नीचे पूजा चल रही थी शनिदेव भगवान की, ये पंडित जी पूजा करा रहे थे। तो चलिए अब यहाँ से आपको अच्छे से दिखा दे। गाइस अभी आपको बिल्कुल भी नहीं जाना है वीडियो को छोड़ के, क्योंकि मैं अभी आपको प्यार से बहुत धीरे से दिखाती हूँ। पंडित जी के पीछे अभी ये पूजा कर रहे हैं और ये जो आप देख रहे हैं ना जड़ी बूटियों में, ये सेव करके रखी हुई है काफ़ी सदियों से। और ये है ना सांप के, आप कहते हैं ना सांप नाग और नाग पंचमी को लिपटे रहते हैं और ना, नाग सांप लिपटे रहते हैं चंदन की लकड़ियों पे। तो चंदन की लकड़ी की ये अपने आप ये कुदरती ही प्राकृतिक रूप से ही ये सांप के आकार में है। आप रोक के जूम करके दे, देख सकते हैं वीडियो को रोक के, सॉरी पीछे हटा के। कोई सांप के उसमें है, कोई विष्णु जी के, कोई देवी के आकार में है, देवता के आकार में, ऐसी यहाँ पे चंदन की लकड़ी सेव करके रखी हुई है। अभी घुमा के लेके आऊँगी, देखिए बाद में देखना या फिर पीछे हटा के वीडियो को देख लो। तो यहाँ पे सभी जो देवी देवता और साधु संत थे ना, जो गंगा मैया के पुजारी, सभी के यहाँ पे आपको प्रतिमा यह देखिए नजर आएंगी। ये देखिए। और गाइस वो जो रामायण में आपने देखा हो ना, होगा ना, श्रीलंका जाने के लिए जो पत्थर फेंके थे हनुमान जी ने, वो तैर रहे थे, उनमें से एक पत्थर यहाँ पे सेव करके रखा है पानी में। पीछे हटा के देखिए, थोड़ा सा दिखेगा आपको क्योंकि अंधेरा हो रखा था, मैं दिखा नहीं पाई थी। पानी में और शीशे के अंदर सेव करके रखा है, वो पानी में आज भी तैरता रहता है वो पत्थर। जी हाँ, उस पर राम लिखा हुआ कुदरती प्राकृतिक रूप से आज भी है। क्योंकि मैं साफ से दिखा नहीं पाई क्यों, क्योंकि यहाँ पे ना अलार्म लग रखा है कि वीडियो बनानी, एडिटिंग करनी, यहाँ पे है ना एडिटिंग, यहाँ पे शूट करना अलाउ नहीं है, अलाउ नहीं है। तो बहुत बड़ी यहाँ पे प्रतिमा है सब। देखिए ये गंगा माँ की प्रतिमा है और इनका शंख एक भव्य अलग ही रूप में आपको दिखेगा। शंख रखा था नीचे माता गंगा के चरणों में। तो यहाँ पे ये कृष्ण भगवान है, राधा जी हैं और बहुत ही सच में ये देखिए फिर अब से फिर से है ना, अब आ गए हैं नीचे जो हनुमान जी की यहाँ पे प्रतिमा है। अब हम नीचे सबसे और बाहर के ओर रुख करते हैं। चलिए बाहर की तरफ चलते हैं। यहाँ से अब हम बाहर को चलते हैं, सबसे नीचे आ गए हैं हम यात्रा करके। तो ये है जो गंगा मैया का, और बहुत बड़ी इलायची है ये, एक इलायची है बहुत बड़ी और बहुत बड़ा शंख था। आ, हर देवी देवता का जो शंख होते हैं अलग अलग होते हैं, अलग अलग होते हैं। तो अलग अलग उनकी पूजा में जो जो देवी देवता का जैसे कृष्ण की पूजा में कृष्ण का शंख अलग बजाया जाता है और हनुमान जी की पूजा में अलग बजाया जाता है। अब देखिए ऊपर से देख लीजिए, ये साइड से देख लीजिए। आप ये जो मैंने शुरू में दिखाए थे आपको हनुमान भगवान जी, तो ये वही है नीचे। अब बिल्कुल बाहर के रास्ते पे देखिए, साइड में पत्थरों का रास्ता है ना गेट, तो ये जहाँ को हमने प्रवेश किया था ना पत्थरों की गुफा में, वहीं हम वापस आ गए हैं नीचे। भूल भुलैया के जैसा और एकदम ऊंचे से पहाड़ पे को चढ़ने जैसा रास्ता है ये। अभी आपको जाना नहीं है, बहुत ही इम्पोर्टेंट है आपके लिए। अगर आप दूर से आ रहे हैं ना गाइस, पहले तो आपको मैं ऊपर को दिखा दूँ। देखिए ये देखिए ज़रा।